Hello students, this is our science class and we are doing chapter 12 water and weather. Chapter 9 changing weather. Weather कैसे चेंज होता है वो देखते हैं हम। Weather changes from day to day हर रोज़ जो weather है वो चेंज होता है our to our हर घंटे में चेंज हो सकता है एंड मंथ टू मंथ और महीनों में चेंज हो सकता है। Some days are sunny and bright कुछ दिन तो बहुत ज़्यादा धूप वाले होते हैं और कुछ बहुत चमकीले होते हैं मतलब धूप निकली हुई अच्छे से। While some days are cloudy and windy लेकिन कुछ दिन बादलों वाले होते हैं, हवा वाले होते हैं। Sometime it is hot and sometimes it is cold कभी कभी दिन बहुत गर्म होते हैं, कभी बहुत ठंडे होते हैं, जैसे अब ठंडे चल रहे हैं। This change in weather is caused by the sun wind clouds and rain ये चेंज क्यों आता है मौसम में? सन की वजह से, हवा की वजह से क्लाउड्स की वजह से एंड रेन की वजह से। सन सन पढ़ते हैं हम पहले सन की वजह से कैसे चेंज आता है। The sun gives us heat and light sun क्या करता है? हमें हीट गर्मी देता है और लाइट देता है। Heat and light from the sun make the day warm जब सन की हीट आ रही है अच्छे से और लाइट आ रही है तो उससे दिन गर्म होता है एंड ब्राइट और चमकीला होता है। The sun is very hot in afternoon दोपहर में सूरज बहुत गर्म होता है मतलब सूरज की वजह से दोपहर में बहुत गर्मी होती है। It is overhead at noon और दोपहर दोपहर में ये सिर के ऊपर होता है बिल्कुल। And the rays fall straight on the earth और जो आ, मतलब अर्थ पे है वो सीधी आती हैं सूरज की किरणें। That is why the afternoon is the hottest part of the day यही कारण है कि जो दोपहर का टाइम है वो सबसे गर्म हिस्सा होता है दिन का, सबसे गर्म पार्ट होता है। In the morning and evening सुबह और शाम क्या होता है? It is very it is not very warm बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होता। We get slanting rays of the sun in the morning and evening हमें सुबह शाम जो सन की रेज हैं वो टेढ़ी होती हैं मतलब इवनिंग में यहाँ है सन और मॉर्निंग में यहाँ है तो बिल्कुल सिर पे नहीं मतलब ये अर्थ है और सन इधर होता है तो वो ऐसे तिरछी आती हैं, बिल्कुल सीधी नहीं आती, इसलिए वो थोड़ा गर्म नहीं होता। आफ्टर सनसेट जब सूरज छिप जाता है नो हीट और light come from the sun तो अर्थ तक कोई हीट सन की और कोई लाइट नहीं पहुँचती, अंधेरा भी हो जाता है। देयरफॉर नाइट्स आर कूल्ड इसलिए जो रात है वो ठंडी होती हैं। Days are very hot in summer but cooler in winter जो दिन है वो दिन बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं दिन में और सर्दियों में बहुत ज़्यादा ठंडे दिन होते हैं। Next is wind moving air is called wind चलती हुई हवा को विंड कहते हैं। When the wind blows very softly जब बहुत धीरे धीरे चलते हैं it is called breeze तब उसे क्या कहा जाता है? ब्रीज कहते हैं। Strong winds are called storm जब बहुत तेज़ हवाएँ चलती है तो स्टॉर्म्स आंधी, तूफ़ान कह सकते हैं। Very strong storms cause a lot of damage और बहुत ज़्यादा जब तेज़ हवाएँ चलती हैं, उनसे बहुत नुकसान भी होता है। This can uproot trees, पेड़ उखड़ जाते हैं, ब्लो अवे हट्स एंड कच्चा हाउस, और जो कच्चे घर हैं या झोपड़ियाँ हैं वो हवा के साथ टूट जाती हैं, उड़ जाती हैं। Winds also affect the weather, winds इसीलिए मौसम को भी अफेक्ट करता है ये। ड्यूरिंग समर, गर्मियों में हॉट विंड्स, वो लोग गर्म हवाएँ चलती है। These are called लू, जिसे लू कहते हैं। It makes the weather very uncomfortable and unpleasant. तो जो जिस टाइम लू चलती है उस टाइम का मौसम हमें अच्छा नहीं लगता। क्यों? क्योंकि लू बहुत ज़्यादा गर्म होती है और हमें बीमार भी कर देती है। During winter cold winds make the days very cold. और सर्दियों में जो ठंडी हवाएँ चल रही है, जैसे आज का दिन पूरा ठंडी हवा चल रहा था, उससे बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है। नेक्स्ट है clouds. The sky is covered with clouds on a cloudy day. Sky है वो बादलों वाले दिन, जैसे आज सुबह बादल थे तो बादलों से ढका हुआ था। On the sky, on this days, इन दिनों में जब सूर ढका हुआ हो बादलों से sky, the sun rays can not reach us, हम तक सन की रेज नहीं पहुँच पाती, सूरज की किरणें हम तक पहुँच नहीं पाते। क्यों? क्योंकि बीच में सन आ गया। So cloudy days are cooler than the sunny days, इसलिए जो बादलों वाले दिन होते हैं, जिस दिन बादल होते हैं वो ठंडे होते हैं बाकी दिनों से। But cloudy nights are warmer, लेकिन जो अगर दिन में सन निकला हुआ है, रात को अगर बादल हो गए तो रात को ठंड नहीं होगी, रात गर्म होगी। दिस इज़ बिकॉज, क्यों होता है ऐसा? क्योंकि the clouds do not allow the heat of earth to escape into the atmosphere. जब जब हमारी अर्थ पूरा दिन में गर्म होती है ना, तो रात को क्या करती है वो, गर्मी इकट्ठी हो गई दिन में अर्थ में, ठीक है, तो रात के टाइम क्या करती है वो, गर्मी निकल निकल के आकाश में जाती है अर्थ की। लेकिन जिस दिन बादल आ गए तो वो गर्मी है वो बाहर तो जा नहीं पाती, क्योंकि बादल हैं आगे, वो बाहर जाने नहीं देते, इसलिए रात है वो गर्म हो जाती है, ठंडी नहीं होती। Next is rain. Some clouds bring rain, कुछ बादल बारिश भी लाते हैं। When it rains, जब बारिश आती है, the earth is cooled, earth है वो ठंडी हो जाती है, एंड प्लांट्स गेट water, पौधों को भी पानी मिलता है। We welcome rains, हम हम भी वेलकम करते हैं, स्वागत करते हैं बारिश का। After the hot summer days, जब गर्मियों के दिनों में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और बारिश आती है तो हमें बहुत अच्छा लगता है ना। इट ब्रिंग्स रिलीफ, इससे हमें आराम मिलता है गर्मी से, and comfort from the heat. Farmers also welcome rains, जो किसान हैं खेती करते हैं वो भी बारिश का स्वागत करते हैं, as they need water for crops, क्योंकि उन्हें अपनी फसलों के लिए पानी चाहिए होता है जो उन्हें बारिश से मिल जाता है। Too much rain can cause flood, अगर बहुत ज़्यादा बारिश आ जाती है तो उससे बाढ़ भी आ जाती है। Floods can change crop, damage crops, जब बहुत ज़्यादा बारिश आ जाए, जिससे बाढ़ आ जाए, तो उससे फ़सलों को, बिल्डिंग्स को, सबको नुकसान होता है। Take the life of animals and human, बहुत सारे एनिमल्स और इंसान उसमें मर भी जाते हैं। ठीक है, यहाँ तक हो गया ये। नेक्स्ट हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे।